उत्तर पूर्वी जिला पुलिस द्वारा शामलाल कॉलेज में अमन की शाम प्रोग्राम का हयोजन किया गया। तेरा सदोस्यों और NGO Advanced Health Foundation की डॉक्टर श्रया को अच्छे कारियों के लिए मंच पर सुम्रती चिन दे कर संबानित किया गया। आज संपरदायक सोहाद्रे पर अपने विचार रखें और श्रेत्र में अपराद के वर्तमान परिदर्शे को रोकने के लिए साफधानियों की अवशक्ता पर विश्य जोर दिया जाए। दिपेंद्र पाठक ने प्रोग्राम है पुलिस वालों को दी नसीहत और कहा कि अपरादियों के दिल में पुलिस का खोफ होना चाहिए। सुरक्षा की भावना डेली पुलिस की टॉपमोस्ट प्रावरिटी है, दियूटी है। और जो भी हम एक्टिविटी करते हैं, जो भी सोसाइटी में तमाम लोगों से समवाद बनाने की कोशिश करते हैं और ये हमेशा ये प्रयास रहता है। उसका मेन मकसद होता है कि सुरक्षा की भावना और एक्शвал सुरक्षा दोनों में डिस्तिंक्टे इदाफ़ा हो और उसी की पहल में जो आज अमन का जो यहाँ पूर्वी रेंज में आज पूर्वी दिल्ली में किया है इसका भी मकसद वही है और हम समझते हैं कि जो समाज में जितने भी हमारे अमन कमीटी पीस कमीटी या बहुत सारे जो ऐसे सिटिजन हैं जो हमारे सेक्योरिटी अम्बासेडर्स हैं इन दा कम्यूनिटी एन सोसाइटी तो उन सब की मदद से हम एक संस्थागत बहतर सुरक्षा वेवस्था कायम करने में एक बार फिर से सक्षम होंगे और सफल रहेंगे और सोसाइटी में अमन चैन मौजूद रहेगा जो सौहार्द है सामाजिक वह बरकरार रहेगा उसी की पहल है उसी का एफ़र्ट है उसी लिए इसी के लिए हम लोगों यह प्रोग्राइम और हम लोग यहां कट्थे हुए उनकों किस तरह से आप यह मैसेज देंगे कि वह भी अपना प्रेटेस्ट खतम करें आप सुप्रिम कोट ने भी कह सामाजिक सौहार्द है उसको बढ़ाने की पहल के लिए हम यहां पर आये हैं बाकी जो डिली पुलीस का हर वर्ग है और हर जो अंग है और हर छेत्र है अपने अपने काम को पेशेवर तरीके से बकू भी निवाता है टॉप स्टोरी ब्योरो के लिए दिल्ले से रवी डाल्मिया की रिपोर्ट